All right, so hey guys, welcome and welcome back to new another video. This is Paresh, currently BSc nursing second year student at GCON Barmer, RUHS BSc nursing 2024। यदि आपने एंट्रेंस एग्जाम दिया है तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो के माध्यम से मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करता हूं तो आप लोगों के भर भर के कमेंट देखने को मिलते हैं कि इतने मार्क्स तक कॉलेज मिलेगा नहीं मिलेगा, काउंसलिंग कब शुरू होगी, टॉप प्राइवेट कॉलेज, फीस क्या रहेगी, डॉक्यूमेंट्स क्या रहेंगे, सारे डाउट इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके वो सारे कमेंट पिक करने वाला हूं। ज़्यादातर सिमिलर कमेंट ही देखने को मिलते हैं। सो यदि आपके कितने मार्क्स आए हो RUHS entrance exam में, इस वीडियो को पूरा देखिएगा, आपके वो सारे डाउट कवर अप हो जाएंगे। और यदि आप लोग भी अपना डाउट पिक करवाना चाहते हैं तो आप लोग कमेंट करिएगा, आपके सारे डाउट अगले वीडियो के माध्यम से ले लिए जाएंगे। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे काउंसलिंग आखिरकार कब करेगी आपकी यूनिवर्सिटी स्टार्ट। सो आप लोगों ने एक नोटिफिकेशन तो देखा ही होगा यूनिवर्सिटी का, आपके आईएनसी का, इंडियन नर्सिंग काउंसिल का। इंडियन नर्सिंग काउंसिल क्या कहती है कि आप लोगों के आप लोगों के अक्टूबर तक अक्टूबर तक आपके स्टेट नर्सिंग काउंसिल को ऑर्डर दिया गया है कि आपकी जो काउंसलिंग है वो कंप्लीट करवा के स्टूडेंट्स को स्टडी स्टार्ट करवाई जाए। सो यूनिवर्सिटी RUHS आपके 20 सितंबर तक काउंसलिंग 100% है स्टार्ट कर देगी। सो काउंसलिंग से रिलेटेड आपका डाउट कवर अप हो गया। अब चलते हैं आपके कमेंट्स पर। कॉलेज कौन सा फिल करना है मैं आपको साथ साथ में बताता चलूँगा। यदि आपके 60 मार्क्स हैं, अजय कुमार बेरवा कह रहे हैं कि 60 नंबर एससी गवर्नमेंट कॉलेज देखने को मिलेगा। यदि आप गर्ल है ना तो आपको 100% श्योरिटी है कि आपको सेकेंड राउंड या थर्ड राउंड तक कॉलेज देखने को मिल जाएगा। New government college, new government college एक तो जो रूरल एरिया वाली कॉलेजेस जो हैं, जहाँ देखिए कॉलेज में आप लोगों को एक और बात बता देता हूँ, गवर्नमेंट कॉलेजों का एक और सीन रहता है, जैसे कि जैसलमेर की कॉलेज, जैसलमेर की कॉलेज उठा के देख लीजिए, वहाँ की कट ऑफ कम रहती है। एक धौलपुर की कॉलेज जहाँ की कट ऑफ मैंने देखा है कि कम रहती है। जिन डिस्ट्रिक्ट की आपके पॉपुलेशन कम है ना, उसकी कट ऑफ थोड़ी ज़्यादा रहती है, क्योंकि वहाँ आप लोगों को पता है कि नर्सिंग करने वाले स्टूडेंट्स ही कम होंगे। और एक और बात आपको ध्यान रखनी है, आप लोग साक्षरता देखिए, जिन जिलों की साक्षरता कम है ना, वहाँ पढ़ने वाले जो स्टूडेंट्स हैं, साक्षरता कम है ना, एजुकेशन जो है वो कम है ना, तो वो वो स्टेट सेलेक्ट कीजिएगा, आपको कॉलेज मिलने का चांस है। और बाकी आप लोग कमेंट करना, मैं प्रत्येक कॉलेज का एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, वहां आपको सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। 60 नंबर पर आप लोगों को सबसे ऊपर जो कॉलेज फिल करना है वो ओनली फॉर 2022 वाले कॉलेज फिल करना है। बाकी आपको ओल्ड गवर्नमेंट कॉलेज फिल नहीं करना है, 2021 वाले किसी भी गवर्नमेंट कॉलेज को फिल करके नहीं आना है। ये बात मेरी कान खोलकर सुन लीजिएगा जो भी स्टूडेंट्स वीडियो को देख रहे हैं। अब 54 मार्क्स पर अदर स्टेट से कोई गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है क्या? सो 54 मार्क्स हैं आपके, तो अदर स्टेट के स्टूडेंट्स हैं तो आपको कॉलेज देखने को नहीं मिलेगा गवर्नमेंट कॉलेज। और आपको तो किसी भी राउंड में कॉलेज मिलने का चांस है ही नहीं, टॉप प्राइवेट कॉलेज देखने को मिल जाएगा। फिफ्टी वन मार्क्स हैं, मेरे को टॉप प्राइवेट कॉलेज सजेस्ट कीजिए, जयपुर, जोधपुर, अलवर, सीकर, कोटा। सो मैंने टॉप प्राइवेट कॉलेज पर अलग से वीडियो प्रोवाइड कर दी है। टोटल मैंने दस कॉलेजें ही बताई हैं, ज़्यादा मैंने प्रेफर नहीं की है। जिसके बारे में मैं पर्सनली जानता हूँ वही कॉलेज में सेलेक्ट आपको सामने सजेस्ट करता हूँ, बाकी दूसरी कॉलेज मैंने आपको कोई सजेस्ट नहीं की है। जिन स्टूडेंट्स की मेरे साथ बात हुई है वही कॉलेज आपके साथ शेयर की गई। Sir forty five E W S first counselling में जयपुर प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा क्या? सो ई डब्ल्यू एस में तो आपको कॉलेज मिल ही जाएगा, प्राइवेट कॉलेज तो ईजिली मिल जाएगा, hundred percent sure. Fifty two O B C J I T college मिल जाएगी आपको। श्री दिगंबर नर्सिंग कॉलेज भरतपुर कैसा है, इस पर भी वीडियो बनाएंगे सेपरेट, एक प्राइवेट कॉलेजों का और गवर्नमेंट कॉलेजों का। गवर्नमेंट कॉलेजों में हम एक इंटरव्यू ला रहे हैं, प्रत्येक कॉलेज का इंटरव्यू देखने को मिलेगा। बिल्डिंग कौन सी कॉलेज अच्छी है, फैसिलिटी कैसी मिलती है, हॉस्टल सुविधा कैसी है, क्लिनिकल ड्यूटी कैसी है, वो सारा उस वीडियो के माध्यम से कवर अप हो जाएगा। जनरल सेवेंटी मार्क्स पर न्यू गवर्नमेंट कॉलेज देखने को मिल सकता है। आप लोग काउंसलिंग ढंग से करवाना, ओल्ड गवर्नमेंट कॉलेज ऊपर मत फिल करना। सेवेंटी मार्क्स हैं, आपको कौन सी कॉलेज की फिल करनी है, आपको सबसे ऊपर फिल करके आना है रूरल एरिया वाली कॉलेज, सो जो 2023 और 22 में ओपन हुई है। जैसे कि मैं बात करूँ जालोर की तो थोड़ी ज़्यादा ही रहती है, मैं जालोर से हूँ। बाकी जो जैसलमेर है, आप लोग जैसलमेर ऊपर रख सकते हैं। यदि आपको गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए चाहिए ना, तो आप लोग ऊपर न्यू कॉलेज ही फिल करना, ओल्ड गवर्नमेंट कॉलेज आपको फिल नहीं करना। हालांकि ये भी मैं आपको कहूँगा ट्वेंटी वन वाली भी आपको कॉलेज ऊपर फिल नहीं करनी और फिल भी नहीं करनी। सेकेंड राउंड में आप लोग देख लेना, फर्स्ट राउंड में आपको ओनली फॉर ट्वेंटी टू की कॉलेज फिल करके आना है। सर जी मेरे फिफ्टी फाइव मार्क्स है, मुझे जोधपुर कॉलेज मिल जाएगा क्या? सो फिफ्टी फाइव मार्क्स हैं तो जोधपुर कॉलेज आपको प्राइवेट कॉलेज देखने को मिल ही जाएगा। चलिए फिफ्टी सिक्स मार्क्स पर गर्ल, ओबीसी गर्ल है, गवर्नमेंट कॉलेज देखने को मिल जाएगा क्या? फिफ्टी सिक्स पर नहीं देखने को मिलेगा। सिक्सटी नाइन। और एक और बात, अब आपके सामने इंटरेस्टिंग बात आती है, जो भी बॉर्डर लाइन वाले स्टूडेंट्स हैं ना, वो सारे स्टूडेंट्स ध्यान दें, उनको सबसे ऊपर, सबसे ऊपर only for new government college fill करनी है। मैं वीडियो में पहले ही बोल के आ रहा हूँ, चॉइस फिलिंग इतना मैटर करता है, मैंने हर वीडियो में बोला है, और फिर भी आप लोग गलती करते हो तो फिर भी आपको लोगों को Nursing Family को ब्लेम नहीं करना है। मैंने हर वीडियो के माध्यम से बोला है कि आप लोगों को न्यू गवर्नमेंट कॉलेज ऊपर फिल करना है, ओल्ड गवर्नमेंट कॉलेज आपको फिल करना ही नहीं है। जब मिलना ही नहीं तो फिल क्यों करना। बीएससी नर्सिंग काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी, काउंसलिंग का मैंने आपको बता दिया, बीस सितंबर तक आपके काउंसलिंग शुरू हो जाएगी। सिक्सटी सिक्स ई डब्ल्यू एस, हाँ ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट और एम बी सी कैंडिडेट और जो पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हैं, ये सारे स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि मेरे को कॉलेज मिलेगा नहीं मिलेगा। सो इनके मान लो सिक्सटी से एबव मार्क्स है ना, तो उनको कॉलेज मिलने का चांस है। इसमें क्या है कि इन कैटेगरी की कोई सटीक कट ऑफ नहीं बता सकता। इनमें आपको बहुत ही ज़्यादा वेरिएशन देखने को मिलते हैं। आप लोग न्यू गवर्नमेंट कॉलेज ऊपर फिल करिएगा, आपको कॉलेज मिलने का चांसेस है। सिक्सटी थ्री आपको भी चांसेस है, गर्ल हैं तो। बात कर लेते हैं S N C state nursing counselling से अदर स्टेट वाले करते हैं तो मैं सिर्फ राजस्थान की ही वैकेंसी अप्लाई कर सकता हूँ क्या? यदि आप स्टेट, मैंने आपको एक वीडियो सेपरेट प्रोवाइड किया था, आईएनसी से जो कॉलेज अप्रूव्ड है ना, वो आपके एब्रोड भी जा सकता है और वो नेशनल लेवल की भी क्या कहते हैं, वो भर्ती में पार्टिसिपेट कर सकता है। और मैं बात करूँ स्टेट नर्सिंग काउंसलिंग की, तो आप लोग नॉर्सेट का एग्ज़ाम दे सकते हो। हालांकि आप अदर स्टेट का भी एग्ज़ाम दे सकते हो, लेकिन काफ़ी सारी ऐसे स्टेट्स हैं जिसमें आपको एग्ज़ाम देना नहीं दिया जाता, लेकिन आप लोग एग्ज़ाम तो दे ही सकते हो। तो एसएनसी की कॉलेज भी बढ़िया ही है, आप लोग ले सकते हैं। सो, अब हम लोग बात करते हैं, कल एक इंटरव्यू आ रहा है, कल या परसों तक इंटरव्यू आ जाएगा जिकॉन बाड़मेर का, आप लोग पूरा जरूर देखिए। सेवेंटी वन ओबीसी में कोई न्यू गवर्नमेंट कॉलेज देखने को मिलेगी क्या? सेवेंटी वन पे, सेवेंटी वन पे आपको कॉलेज देखने को मिल जाएगा, कॉलेज मिल जाएगा, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ कह रहा हूँ। आप लोग न्यू गवर्नमेंट कॉलेज ऊपर फिल कर लिए, आप, आपको कॉलेज देखने को मिल जाएगा। फर्स्ट राउंड में देखने को नहीं मिलेगा, सेकंड एंड थर्ड राउंड में आपको कॉलेज देखने को मिल जाएगा। Sixty five OBC, is there any chance to get government college? So sixty five में मुश्किल है। अब हम लोग नेक्स्ट कमेंट देख लेते हैं, आप लोगों के काफ़ी सारे कमेंट आए हुए हैं। सिक्सटी टू एस सी गर्ल, तो सिक्सटी टू पे एस सी में गर्ल हंड्रेड परसेंट श्योर है आपको कॉलेज देखने को मिलेगा ही मिलेगा। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं, फोर्टी थ्री नंबर है, गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा? फोर्टी थ्री पे देखने को नहीं मिलेगा भाई। फिफ्टी वन एम बी सी में न्यू गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिलेगा। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट बात कर लेते हैं। देखिए थर्ड एंड फोर्थ राउंड की मैं बात नहीं कर रहा, फोर्थ एंड फिफ्थ राउंड की मैं अभी बात ही नहीं कर रहा। फोर्थ एंड फिफ्थ राउंड में आपके कितने मार्क्स हो आपको कॉलेज अलॉट हो सकता है। हालांकि उसमें यूनिवर्सिटी का भी इन्वॉल्वमेंट रहता है। मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, आप लोग देखिएगा, उसमें मैंने बताया, क्लियरली स्क्रीनशॉट लेकर भी बताया कि यूनिवर्सिटी खुद उसमें इन्वॉल्व रहती है, उनको पूरा प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होता है तब जाकर एडमिशन मिलता है। ऐसे ही कोई बात नहीं बनती, कॉलेज लेवल पर कुछ भी नहीं होता है। जनरल कैटेगरी, यूआर कैटेगरी को छात्रवृत्ति मिलते हैं क्या? तो इसको मैं कंफर्म करके बताऊंगा। जनरल कैटेगरी आपके पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट, वैसे पीडब्ल्यूडी में मैंने देखा नहीं है कि मिलते हैं। बाकी जो ओबीसी की कैंडिडेट है ना, उनको यहाँ पे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जिकॉन बाड़मेर में, उनको स्कॉलरशिप मिलती है eight thousand, eight thousand scholarship देखने को मिलती हैं। जो आपके एमबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं और ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं और बीपीएल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, सो उनको देखने को मिलती हैं स्कॉलरशिप। सिक्सटी नाइन मार्क्स हैं, गर्ल्स हैं, कॉलेज देखने को मिलेगा क्या फर्स्ट राउंड में? सो सिक्सटी नाइन पे तो आपको कॉलेज देखने को मिल जाएगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है आपको कॉलेज देखने को मिलेगा। आप लोग दो हज़ार इक्कीस वाले कॉलेज ऊपर फिल कर देना, दो हज़ार बाईस वाले कॉलेज फिल कर देना, आपको हंड्रेड परसेंट श्योर है कॉलेज देखने को मिलेगा। फोर्टी फोर ओबीसी में आईएनसी वाली कॉलेज मिल जाएगी क्या और कौन से राउंड में मिल जाएगी, और आरएनसी वाली कॉलेज कौन से राउंड में मिल जाएगी। फोर्टी फोर है, ओबीसी है, सो आईएनसी वाली कॉलेज आपको मुश्किल से देखने को मिलेगी फर्स्ट राउंड में, सेकंड एंड थर्ड राउंड में आपको मिल सकती है। और देखिए प्राइवेट कॉलेजों का एक और मैं बात करता हूँ, तो अभी एक सेपरेट वीडियो भी आ जाएगी आपके सामने। फीस का बहुत ज़्यादा इशू रहता है। वैसे RUHS ने तो 95 के डिसाइड करके रखी हुई, लेकिन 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 यदि आप जोधपुर, जयपुर और इवन उदयपुर की कॉलेज लेते हो ना, ये तीन डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जहाँ मैं जानता हूँ, जहाँ तक मेरी पहुँच है, तो इन तीन स्टेट्स में आपके 95,000 से ज़्यादा फीस नहीं ली जाएगी। फर्स्ट एंड सेकेंड राउंड की बात कर रहा हूँ। और यदि आप थर्ड राउंड के हो जाएंगे, फीस अपने आप बढ़ जाएगी। और काफ़ी सारी ऐसी कॉलेजें हैं जो दो से तीन लाख तक भी फीस चार्ज करती हैं। सो आप लोग देख सकते हैं डोनेशन बहुत ही ज़्यादा लगता है। और डायरेक्ट एडमिशन लेना चाहते हैं तो भी ले सकते हैं। अब इसमें तो मैं क्या ही कहूँ। सर प्राइवेट कॉलेज में फ़ीस इंस्टॉलमेंट में जमा होगी या फिर एक साथ, तो एक साथ आपके फ़ीस जमा होने वाली है। इसमें आपको किसी भी प्रकार का रिलैक्सेशन नहीं है। गवर्नमेंट कॉलेज हो या फिर प्राइवेट कॉलेज हो, फ़ीस तो आपको एक साथ जमा करवानी है। और फीस स्ट्रक्चर के बारे में मैंने एक सेपरेट वीडियो के माध्यम से बता ही दिया है कि आपकी फ़ीस किस प्रकार से रहने वाली है, कौन सी आपके मान लो फिफ्टी वन थाउजेंड फीस है, इनमें से किस किस चीज़ के आपके फी पैसे लेते हैं। स्पोर्ट्स की अलग है, लाइब्रेरी की अलग है, आपकी स्टडी की अलग फीस है, वो सारा कवर अप कर दिया गया है। Sixty one general other state वाले को कॉलेज मिलेगा तो first and second and third round में आपको कॉलेज देखने को नहीं मिलेगा। बाकी फोर्थ राउंड की बात नहीं कर रहा। चलिए सर ओबीसी गर्ल सिक्सटी वन देखने को नहीं मिलेगा सिक्सटी वन पे। फिफ्टी वन ओबीसी पे आईएनसी की टॉप प्राइवेट कॉलेज आपको मिल जाएगी। और आप लोग सजेस्ट भी करें मेरे को कि मेरे को आगे किस टॉपिक पर वीडियो बनाना चाहिए। बाकी हिंदी मीडियम वाले जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए तो हमने कोर्स लॉन्च करके ही रखा है, आप लोगों को कल वीडियो देखने को मिल ही जाएगा और कोर्स का प्राइस बढ़ जाएगा। इस वीडियो के बाद कोर्स का प्राइस बढ़ जाएगा। सेवेंटी फोर मार्क्स पर गर्ल को कौन सी कॉलेज मिलेगी, ओबीसी कैंडिडेट है तो आपको न्यू गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगी। टू थाउजेंड ट्वेंटी वन वाली कॉलेजें देखने को मिलेगी। फोर्टी फोर मार्क्स है ओबीसी में आईएनसी वाली कॉलेज। जितने भी मार्क्स हैं आपके ओबीसी कैंडिडेट, कोई भी कैंडिडेट हो, फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव के अराउंड आपके मार्क्स हैं तो आपको प्राइवेट कॉलेज देखने को मिल जाएगी। आपको टेंशन लेने की ज़रूरत है नहीं। सेवेंटी वन जिकॉन झुंझुनू देखने को मिल जाएगा। जहाँ तक मेरी बात है, इतने सारे क्या कमेंट आ रखे हैं इसको भी देख लेते हैं। अरे भाई जोस बटलर राजस्थान रॉयल्स को जीता के ही मानोगे क्या? सो ये तो कुछ अपने कमेंट्स चल रहे हैं। चलिए एक और मैं आपको इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ। Nursing Family के आगे जो सात लिखा हुआ है ना, उसका जो मीन्स है वो है थाला for a reason. So Thala for a reason के लिए इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। सिक्सटी एट ओबीसी में मेल को न्यू गवर्नमेंट कॉलेज ये देखने को मिल सकता है। आप लोग ट्वेंटी टू वाले कॉलेज के ऊपर फिल करना। बाकी आप जो बॉर्डर लाइन वाले स्टूडेंट्स हैं ना, वो अब बहुत पछता रहे होंगे, क्योंकि अब वो ये सोच रहे होंगे मेरे को, मैं अच्छी तरह जानता हूँ और हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ कह सकता हूँ कि जितने भी सिक्सटी एट वाले कैंडिडेट हैं, सिक्सटी सेवन वाले कैंडिडेट हैं और जो ओबीसी कैंडिडेट है उसकी बात करता हूँ, एससी के कैंडिडेट सिक्सटी टू वाले, सिक्सटी थ्री वाले, उनका यही हाल है। क्या हाल है कि ये बहुत ज़्यादा एक तो सिली मिस्टेक हो गई एग्जाम में, एक दो क्वेश्चन तो ऐसे ओ एम आर गलत भर के आए, एक दो बात तो ऐसे क्वेश्चंस गलत हो गए और एक दो क्वेश्चंस पेपर में गड़बड़ी से फिल करने में मिस्टेक हुई उसके कारण। तो अगर इनके तीन चार मार्क्स ज़्यादा आ जाते ना तो वो सेफ जोन में होते। और ये जो sixty eight and sixty seven marks है ना, वो आप लोग सेफ जोन में तो नहीं हो। ये बात मैं आपको बताना चाहूँगा, सेफ जोन में नहीं हो। हाँ, कॉलेज तो मिल सकता है, कॉलेज तो आपके फोर्टी, फिफ्टी, सिक्सटी, सेवेंटी, मैं सभी को यही बोलता हूँ, कॉलेज तो मिल सकता है, लेकिन चांसेस जो होता है ना वो मतलब मान लो फिफ्टी परसेंट चांसेस है, सिक्सटी सेवेंटी ऐसा चांसेस रहता है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं सिक्सटी सेवन पर। मैंने बताया बॉर्डर लाइन वाले स्टूडेंट्स को only for new government college fill करो, आप लोगों को कॉलेज देखने को मिल जाएगा। सर जालोर न्यू कॉलेज की कट ऑफ, जालोर पर भी अलग सेपरेट वीडियो बनाया जाएगा और जालोर के स्टूडेंट से मैंने बात करके आप लोगों के लिए अलग से कट ऑफ तैयार कर दी गई है। Fifty eight S C girl को न्यू गवर्नमेंट कॉलेज देखने को मिलेगी क्या? देखिए फिफ्टी एट पर तो देखने को मुश्किल तो है। सिक्सटी पर मैं बात करूँ, लास्ट ईयर कॉलेज देखने को मिला था एससी में, हालांकि एससी कैटेगरी के स्टूडेंट्स को देखने को मिल सकती है। गर्ल में तो मैं कह सकता हूँ फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट चांसेज है कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज देखने को मिलेगा। Sixty S C boy any government college chance. देखिए एक और मैं वीडियो लाने वाला हूँ जिसमें एक स्टूडेंट था लास्ट ईयर जिसके सिक्सटी टू मार्क्स थे और मैंने उसे बोला था कि आपको हंड्रेड परसेंट है कि कॉलेज मिलेगा, लेकिन मिला नहीं। सो उस पर क्या कर सकते हैं अब तो मैं क्या ही करूँ। बाकी लास्ट ईयर जो कट ऑफ रही थी ना वो मेरी एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा ही रही थी, ये एक और बात बता दूं। लेकिन इस बार के पेपर के लेवल को देखते हुए मेरे को लग रहा है आपके वैसे कट ऑफ के तो वीडियो बहुत ज़्यादा बना दिए, अब मैं क्या ही बताऊं बार बार। सर ई डब्ल्यू एस की जिकॉन बाड़मेर और जोधपुर की क्या कट ऑफ रहती है, सो इस पर भी सेपरेट वीडियो बना देंगे। बाकी जोधपुर के आपके ई डब्ल्यू एस की कट ऑफ की बात करूँ सो सेवेंटी के अराउंड आपकी कट ऑफ रहती है। Fifty seven S C boy यानी गवर्नमेंट कॉलेज चांस आपके थर्ड एंड फोर्थ राउंड में चांसेस हैं। चलिए बात कर लेते हैं sixty one S C male two thousand twenty two वाले कॉलेज मिलेगी क्या new, so third and fourth round में आपको भी यही बोलूँगा। सिक्सटी सेवन ओ बी सी में गवर्नमेंट कॉलेज, देखिए मैंने ये तो बात काफ़ी सारे यही कमेंट देखने को मिलते हैं और इसका रिप्लाई मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ। भैया मेरी भी काउंसलिंग में हेल्प कर दीजिएगा, काउंसलिंग में सभी की हेल्प की जाएगी, नो टेंशन रहिए। काउंसलिंग में मैं सभी की हेल्प करने वाला हूँ, आप लोग निश्चिंत रहिए इस बात को लेकर। काउंसलिंग में यदि आपको हेल्प चाहिए तो आप लोग इंस्टाग्राम पर जो मेरे को फॉलो कर सकते हैं और टेलीग्राम पर भी जाकर मेरे से जुड़ सकते हैं। व्हाट्सएप चैनल का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। चलिए अब आपके काफ़ी सारे कमेंट आप मैंने ले लिए हैं, चलिए वीडियो को एंड ही करते हैं। So guys thanks for watching, please do the subscribe button, press the bell icon for the notifications. Thank you.